अस्सलाम वालेकुम and welcome to channel Dastarkhwan ki Dawat. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Dhaba Style Aloo bhuna masala की recipe, जो बनाने में बेहद आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है। तो जब आपके घर में कोई सब्ज़ी ना हो और आलू तो हर किसी के घर में होता ही है, तो उस वक्त आप इसे ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं हमने इस tasty सी recipe को कैसे बनाया। Aloo bhuna masala बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है और इसे हाई फ्लेम पे गरम कर लिया है। अब इसके अंदर तीन से चार टेबलस्पून ऑयल डाल लेंगे। अब ऑयल को अच्छी तरह से गरम कर लेंगे। तो ऑयल अब अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब यहाँ पर मैंने एक बड़ा ऑनियन लिया है जिसे स्लाइसेस में काट लिया है और उसके स्लाइसेस को खोल लिया है। ऑनियन को हम पैन के अंदर डाल देंगे। साथ ही मैंने यहाँ पर लिया है तीन मीडियम साइज़ के कैप्सिकम जिसे हमने लंबाई में काट लिया है। इसे भी हम इसके अंदर डाल देंगे। आप चाहें तो तीन कैप्सिकम की जगह पे एक या दो कैप्सिकम का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और यहाँ पर हमने लिया है चार मीडियम साइज़ के उबले हुए और छिले हुए आलू जिसे हमने क्यूब्स में कट कर लिया है। इसे भी हम पैन में डाल देंगे। साथ ही में डाल देंगे चार से पाँच हरी मिर्च जिसे हमने बारीक काट लिया है। फ्लेम को हमने हाई कर दिया है और हाई फ्लेम पे इसे लगातार चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। तो हमने इसे हाई फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए भून लिया है। अब इसके अंदर आधा टीस्पून नमक डाल देंगे। साथ ही में एक टीस्पून गरम मसाला डाल देंगे। और यहाँ पर हमने एक टेबलस्पून कसूरी मेथी लिया है। इसे अच्छी तरह से हाथों से क्रश करके इसमें डाल देंगे। और अब ये सारे मसाले डालने के बाद इसे मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए एक से दो मिनट के लिए और भून लेंगे। तो सब्जियों को हमने मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए एक से दो मिनट के लिए भून लिया है और सब्जियाँ अच्छी तरह से भुन चुकी है। तो अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब जिस पैन में हमने सब्जियों को फ्राई किया हुआ है इसे एक पेपर की मदद से पोंछ लेंगे ताकि इसके अंदर जो मसाले वगैरह लगे हैं वो निकल जाए। अब पैन को अच्छी तरह से पोंछने के बाद हमने इसके अंदर आधा कप ऑयल डाल दिया है। ऑयल को अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। ऑयल अब अच्छी तरह से गर्म हो चुका है तो अब इसके अंदर हम आधा टीस्पून ज़ीरा डाल देंगे। अब ज़ीरा को चटकने देंगे, क्रैकल होने देंगे। कुछ देर बाद ज़ीरा चटक चुका है, क्रैकल हो चुका है तो अब इसके अंदर हम दो मीडियम साइज़ के प्याज डाल देंगे जिसे हमने बारीक कट कर लिया है। अब इसे एक बार चला लेंगे, कुछ सेकंड्स के लिए हमें इसे चलाना है। अब इसके अंदर हम ऐड कर देंगे दस से बारह लहसुन की कलियाँ जिसे हमने क्रश कर लिया है। और यहाँ पर हमने लिया है एक इंच अदरक का टुकड़ा और इसे भी हमने क्रश कर लिया है, कूट लिया है। इस तरह से अदरक लहसुन को कूट के डालने से बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा सब्ज़ी के अंदर। और साथ ही में डाल देंगे चार से पाँच हरी मिर्च जिसे हमने बारीक काट लिया है। और अब इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे लगातार चलाते हुए ऑनियंस के सॉफ्ट और लाइट गोल्डन होने तक हमें इसे पका लेना है। तो कुछ देर बाद जैसा कि आप देख सकते हैं प्याज यहाँ पे सॉफ्ट और लाइट गोल्डन हो चुका है। तो अब हमने फ्लेम को लो कर दिया है। अब इसके अंदर हम कुछ पाउडर मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर इसके अंदर हम एक टीस्पून ज़ीरा पाउडर डाल देंगे, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, दो टीस्पून धनिया पाउडर डाल देंगे, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे, एक टीस्पून तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और अब इसे बिल्कुल भी लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए एक मिनट के लिए भून लेंगे। फ्लेम को हमें बिल्कुल भी लो रखना है क्योंकि ये पाउडर मसाले हैं। अगर आप इसे मीडियम फ्लेम पे या हाई फ्लेम पे भूनेंगे तो ये जल जाएँगे। तो एक मिनट के बाद पाउडर मसाले बहुत अच्छी तरह से भून चुके हैं। अब इसके अंदर हम ऐड कर देंगे चार टेबलस्पून दही। तो यहाँ पर दही को मैंने बिना फेंटे डाला है, आप चाहें तो इसे फेंट कर भी डाल सकते हैं। और अब इसे अच्छी तरह से चला लेंगे। और अब हमें इसे लो फ्लेम पे बीच बीच में चलाते हुए तब तक भूनना है जब तक कि मसाला अच्छी तरह से ऑयल ना रिलीज़ कर दे। तो कुछ देर बाद जैसा कि आप देख सकते हैं मसाले ने बहुत अच्छी तरह से ऑयल रिलीज़ कर दिया है। तो अब इसके अंदर हम तीन टमाटर की प्यूरी डाल देंगे। तो तीन मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने ग्राइंडर जार में पीस के इसकी प्यूरी बना लिया है। अब इस तरह के चम्मच से हमने इसके अंदर एक चम्मच यानी कि डेढ़ टीस्पून नमक डाल दिया है और नमक डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो हमने इसे अच्छी तरह से मिला लिया है और अब इसे कवर कर देंगे और कवर करके इसे मीडियम फ्लेम पे बीच बीच में चलाते हुए इसे अच्छी तरह से तेल छोड़ने तक भुनेंगे। तो मसाले को हमने मीडियम फ्लेम पे बीच बीच में चलाते हुए पाँच से सात मिनट के लिए भून लिया है और जैसा कि आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छी तरह से तेल छोड़ दिया है। तो इसे एक बार अच्छी तरह से चला लेंगे। अब इसके अंदर हम इस तरह के ग्लास से आधा ग्लास पानी ऐड कर देंगे, यानी कि हमने इसके अंदर सौ एम एल तक पानी ऐड कर दिया है। और अब इसे एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, चला लेंगे और अब इसे कवर करके मीडियम फ्लेम पे ग्रेवी के अंदर उबाल आने तक इसे पकाएँगे। तो कुछ देर बाद जैसा कि आप देख सकते हैं इसके अंदर उबाल आ गया है। इसे एक बार अच्छी तरह से चला लेंगे और अब फ्लेम को मैंने लो कर दिया है। अब इसके अंदर हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। हरा धनिया डालने के बाद इसे थोड़ा सा मिला लेंगे और अब इसके अंदर हम डाल देंगे सारी फ्राई की हुई सब्जियाँ और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। और अब इसे मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए तीन से चार मिनट तक भूनेंगे, क्योंकि ये aloo bhuna masala है इसलिए हमें इसे बहुत अच्छी तरह से भूनना है। तो हमने इसे मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए भूना और हमारा aloo bhuna masala बनके पूरी तरह से तैयार है। तो चलिए अब मैं आपको इसे सर्व करके दिखाती हूँ। तो हमारी मज़ेदार सी Dhaba Style aloo bhuna masala की सब्ज़ी बनके बिल्कुल तैयार है और देखने में ही कितनी ज़्यादा मज़ेदार लग रही है। बिल्कुल भी देखने में तो ये चिकन की ग्रेवी लग रही है, देख के तो कोई बता ही नहीं पाएगा कि आपने ये Aloo ki sabji बनाई है। इस तरह की मज़ेदार सी Aloo ki sabji अगर आप बना के आपके घर वालों को खिलाएँगे तो खा के सभी खुश हो जाएँगे और आपकी वाह वाह ही करेंगे। तो अगर आपको ये मज़ेदार सी aloo bhuna masala की सब्ज़ी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं ऐसी ही मज़ेदार एक्साइटिंग रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।